तो यहां शॉपिंग करें थी तो बहुत तेज भूग लगी जलबा के बारे में काफी सुना था मैंने तो सोचा आज यहीं बेठा जाए तेली मसाला के साथ और कुछ गफशब की जाए तो आएए चलिए मेरे साथ तो यहीं नाचते काते लेकर आएंगे बट पहले तो सब फ्रेंड्स को बलाते थे तो लास्ट यह तो बड़ा ही मुश्किल हो गया सिफ आमिली थी पट लग्की लिए कि मेरे साथ जॉइन फामिली रहती है तो फिर भी हम लोग मिलके जो है साथ आट लोग एक साथ रहते हैं तो जैशन हो ही जाता है बड़िया फ्रेंड्स को मिस्करते हैं होफुली अभी मुझे भी दोनों वैक्सिन लग गए है और काफी फ्रेंड्स को भी लग गए है तो बस इस बार यह आशा है कि मतलब पहले की जैसे थोड़ा बहुत हम लोग कर पाएं और जाएंगे गाते बजाते वे डोल वाले को बुक कर दिया है मैंने अभी वही करके तो डोल वे बजाते में डांज गाते में जैकारे लगाते में लेकर आएंगे गदपती को काफी जादा मुझे लगका अब तो वो समझते होंगे सारी चीजे तो उनका कितना इनिशेटिव वो कितने एकसाइद है इस बार को लाने के लिए इस फैमिली अफेर ओबिस एवर पिछली बार बिकॉज ओफ लॉग्डाउन हमने घर में ही किया था तो अवही बनाना लीफ से किया था बट उसमें ना इक बहुत अच्छी चीज थी यू नो कि उसमें अपन था हर बार तो डेकुरेटर आके करता है तो वहमने दिरो सिंपर बट स्टिल बहुत अच्छा ल बनाना लीफ से ही कुछ फ्लावर गालेंज बनाकर खुद से ही करेंगे लॉगडाउन ने काफी कुछ अच्छी से चीजे सिखा भी दी है तो वही उसको ही यूज करेंगे जितना हो सके उतना कॉस्ट एफेक्टिव रखेंगे और मतलब जितना सिंपली हो सके उतना करने की करेंगे मैं मुझे बहुत ही सिंपल चीजे पसंद है जैसा कि आप घर में खाना हाते है मुझे वही पसंद है दाल चावल पनीर एंड चपाती बड़ अब ही मुझे बहुत समर टाइम है और मैं काफी थक गई और काफी मुझे करमी लग तो मैं पहले कुछ कॉल काफी लू करता है वैसे ही लूँगी बिकाज अभी में जादा खोल जो है अवाइड करती हूँ तो हाँ तो कुछ अभी ड्रिंक ही लूँगी लेट मी फूल डाउन उसके वाद सोचती हूं कुछ खाना है के नहीं तो फाइनली मेरा लजीज जो है सांविच आ गया क्योंकि मैं ने बताया आपको मैं शॉपिंग करते करते हैं रुकी हूं तो सोचा कि अभी जादा और मैं अकेली भी हूं तो जादा तो नहीं खाए पाऊंगी तो वाइन टो हैव सांविच तुड़े और मज़दा ये है क मैं चीज है और ये जादा प्रोडीन ये सोच के मैं तो खाने वाली हूं तो येस लेट में ट्राइ कैसा है तो मुझा मैं काफी बड़ा सैन्मुच है दो तो भी है जिस्के एक नं capac ॐ लिफ्ट वाओ बहुत प्सतंद मुझह विदी था पेटफैस्ट तैय्टोव जाईन भी है कि ऊचेज है श्मुचन पहसी है इन सीच्छन करैं़ आर चीज है पनी लोँ सरद मुझ को सथीं है हूए और मुगी ही निया प्नीर है तो ऑस्म तो हैपी, थैंक्स तू जलवा अच्छा एक लिए गानेश चातुर्थी जी बच्छपन की मैं डेली में पहाडगन से हूं और लकिली वहाँ वैसे डेली में उस टाइम पर तो इतना साधा गनेश जी का गनेश चातुर्थी पर इतना नहीं मनाया जाता था बट मेरे एरिया में गनेश जी आते थे फॉर 11 देज और हर दिन एक कथा होती थी और हम सारे बच्छे और वह कथा जो है नाइन ओक्लॉक से लेवन ओक्लॉक तक चलती थी तो पूरी गली के लोग एक साथ बैठते थे जागनर तो वह ग्यारा दिन इतनी रौनक रहती थी इवनिंग में नाइट टाइम पे हम लोग गवशब करते थे और अच्य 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 जो प्राणी कताएं वह सुनाई जाती थी रमायन का पाथ होता था तो वह सुनने को मिलता था तो बहुत एक अच्छा एंवार्मेंट होता था इस्टील मिस्ट दाट हाँ अच्छा थे तब आप एक अच्छा देवाद एक अच्छा था लागा था खिए देखे मैं काफी फैमिली ओरिंट और काफी यूदो दिल से चलने वाई लड़की हूं तो मैं यही कहूंगी कि काम्याबी और बहुत ज़रूरी है लाइफ में काम्याब होना यह बहुत ज़रूरी है अपने रिष्टों को भी बचाके रखना जब हम तूटते हैं तब पैसा हमें उपर नहीं उठा सकता तब हमारे अपने ही हमें हग देकर जाते हैं और जो हमें संभाल सकते हैं जिनके कंधे पर असर रखे हम रो सकते हैं तो करियर में तो काफी उतार चड़ाव आते हैं बगर अपनों को साथ में रखना मत भूलिए हां कभी-कभी लडाईयां होती है ओपीनियंस डिफरेंट होते हैं बड़ उनको सिर्फ ओपीनियंस के जैसे रखिए अलग होने की बात कहीं ना कीजिए ना तो फैमिली ना पार्टनर कोशिश करें अगर साथ में चल स तो आई थिंग लाइफ में चलना असान होगा सबको समझना असान होगा अगर आप कोई भी आपकी होबी है जो आप काफी मिस कर रहे है तो थोड़ा सा थाम हाफ एन आर एट लीस उसके लिए स्मैन कीजिए और आप देखिए आपकी लाइफ कितनी फ्लरिश और यूनों प आप दिवपा बोर्या